Hello friends, welcome back to Talat menu kitchen. और तलत के किचन में आज बन रहे हैं व्रत वाले पकौड़े, आलू के लच्छे वाले। तो मैं बना रही हूँ ये लच्छेदार पकौड़े, काफ़ी टेस्टी बनते हैं ये पकौड़े। तो मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू लिए थे, जिसे मैंने कद्दूकस से कस लिया है। तो ये देखिए, ना ज़्यादा मोटे हैं और ना ही ज़्यादा पतले, मीडियम साइज़ के मैंने आलू कस लिए थे और पानी में भिगो दिया था। और दो पानी तीन निकाल कर इसको एक स्टेनर से मैंने छान लिया है। तो पानी जो है सारा सूख गया है और मैंने एक बाउल में इसको डाला हुआ है। और मैं इसमें डाल दूँगी दो बारीक हरी मिर्च कतर के, आप चाहें तो पीस कर भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा मैं इसमें डाल दूँगी कोरिएंडर लीव्स यानी कि हरा धनिया। और मैं इसमें डाल दूँगी दो तीन चम्मच कुट्टू का आटा। और एक छोटा चम्मच मैंने इसमें डाला है काली मिर्च पाउडर। और टेस्ट के अकॉर्डिंग मैंने इसमें नमक डाला है, तो मैंने इसमें सेंधा नमक डाला है। और मैं इसको हाथों से बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो ये देखिए, मैं हाथों से इसको मिक्स कर रही हूँ और एक कढ़ाई में मैंने ऑयल गरम करने के लिए रख दिया था। तो ये देखिए, मैं बनाऊँगी लच्छेदार पकौड़े। थोड़ा सा लच्छे उठा करके अपने हाथ पर रखकर इनको ऐसे ही मोड़ देना है, इसको ज़्यादा दबाना नहीं है। ये देखिए, बहुत हल्के से, क्योंकि इसमें कुट्टू का आटा मैंने बाइंडिंग के लिए डाला था। और ये पकौड़े मैं इसमें डाल दूँगी। आप चाहें थोड़े से छोटे भी बना सकते हैं। और तो ये देखिए, मैंने ऑयल में इसे डाल दिया है और जो आंच है तो मैंने मीडियम स्लो कर दी है ताकि अंदर तक ये पकौड़े जो हैं वो सिक जाएं। और तेल भी अच्छे से गर्म है तो चम्मच से उठाकर थोड़ा-थोड़ा तेल इन पकौड़ों पे डालें ताकि ऊपर से भी ये अच्छे से सिक जाएं। तो ये व्रत वाले पकौड़े बना रहे हैं। अगर आप अलग से बनाना चाहें तो उसमें मिर्ची वगैरह और भी डाल सकते हैं, नमक, गरम मसाला, चाट मसाला ये डाल कर के भी आप इसको बना सकते हैं। तो ये देखिए, इसे आहिस्ता आहिस्ता लौटिए और आँच थोड़ी स्लो ही रखिए। ये अंदर से सॉफ्ट बनते हैं, ऊपर से काफ़ी क्रिस्पी बनते हैं और काफ़ी टेस्टी भी बनते हैं।
तो इस तरीके से इसको लौट पलट के सेकते रहिए। ये देखिए बहुत अच्छा इसका कलर आ गया है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसको लाइक करिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन का बटन दबाइए ताकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन पहले ही मिल सके। तो ये देखिए व्रत वाले पकौड़े आलू के लच्छेदार बनकर तैयार हैं। एक बार इसको ज़रूर बनाइए, काफ़ी टेस्टी बनते हैं। Thank you for watching.